हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज इस वीडियो में मैं बानाने वाली हूँ गोविंदो भोग चावल की खीर तो चलिए कीचन में और बनाते हैं गोविंदो भोग चावल की खीर आज हम खीर बनाएंगे मीठे में खीर इसके लिए मैंने 1500 ग्राम चावल इसे मैंने घी में मिलाकर आदे घंटा पहले रखी हूँ और थोड़े होया खीर खाजी किस्मीस, 1500 ग्राम चीनी, अथरे इलाइच के दाने और देर किलो दूद जो मैंने गरम होने के लिए बैठा रखी है तो चलिए बनाते हैं आज हम मीठे में खीर बनाते हैं देखे से आदा गंटा पहले जो मैंने रखी है अच्छे से चावल जैसे फूल के बड़े हो गये हैं इसे घी में मिला कर थोड़े पानी डाल कर अब हम इसे दूद में डाल देते हैं दूद के अंदर इसमें खोया खीर चार चम्मस काजी किस्मीश चीनी डेश्रो ग्राम दो चार इलाइस के दाने इस तरह से कि याच पर एक पकाना है तुर तुर देर में चलाते रहना है वन्हाद दूद जल जाएंगे रश्राइख्षायज सबी चीजों को अच्छे से मिला लेते हैं, अब हमें धीमी आज पर इसे पकने देते हैं, बन चुकी हमारी खीर, अब हम इसे निकालते हैं, देखें, बन चुकी हमारे खीर, आप भी इसे बनाईए, और हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवार, मिलते हैं अमगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, बाई बाई! कर दोले कर दोले कर दोले करें आप सब्सक्राइब आप सहोदीने के लिए बाई! झाल झाल